गुड मॉर्निंग क्लास आज हमारा इलेवेंथ क्लास का जो चैप्टर थर्टीन है photosynthesis इन हायर प्लांट इस चैप्टर के जो बेसिक कंसेप्ट है, आपने लोअर क्लासेस मीन्स टेंथ में आपने डील किए थे कि photosynthesis प्रोसेस क्या होता है, इसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या इसके रिएक्शन है तो उन्हीं को हम बेस मान के यहाँ पे चैप्टर नंबर थर्टीन को स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम कहेंगे कि हमें जो है photosynthesis के बारे में क्या पता है। तो क्या पता है का मतलब क्या है कि आप लोग यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपने क्या करना है व्हाट डू we know तो हम क्या जानते हैं कि photosynthesis क्या होता है। तो लोअर क्लासेस में हमने पढ़ा था कि photosynthesis जिसमें जो है प्लांट सनलाइट को यूज करके कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करके क्या करते हैं photosynthesis करते हैं। और प्लांट की जो लीफ होती है ग्रीन पिगमेंट जो कैरी करती है, जिसका नाम है क्लोरोफिल। इन्हें सिंपल सी टर्म में हम बात करें तो photosynthesis जब हमने टेंथ क्लास में डील किया था तो उसमें क्या था कि प्लांट जो लिविंग बीइंग है अपनी जो है सनलाइट का यूज करके in presence of sunlight chloro carbon dioxide का यूज करके with the help of green pigment chlorophyll क्या करती है अपने फूड यानी ऑर्गेनिक मैटर जिसको हम carbohydrate in the form of glucose क्या करते हैं सिंथेसाइज करते हैं। और बाद में ये जो है पूरा डे पे सिंथेसाइज होके जो ग्लूकोज का जो लार्ज कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है मैक्रो मॉलिक्यूल मैक्रो कार्बोहाइड्रेट बन जाएगा माइक्रो यानी ग्लूकोज से, तो उसको हमने नाम दिया था स्टार्च। यानी हम कहें कुल मिला के जो photosynthesis है वो प्लांट के लिए जैसे ही सनलाइट का लीफ पे एक्सपोजर होता है तो उसमें प्लांट की जो लीफ है एक प्रोसेस करती है जिसको हमने photosynthesis यानी सनलाइट में synthesis according to green leaf pigment sunlight जो हमने एक्टिवेट की थी उसी की वजह से हमने क्या बनाया था स्टार्च का फॉर्मेशन। तो अल्टीमेट हम बोले photosynthesis प्रोसेस क्या है प्लांट के लिए, तो वो ऑर्गेनिक फूड का प्रिपरेशन है, यानी हमारा जो है केमिकल एनर्जी का फॉर्मेशन है by using sunlight from the solar energy, यानी changing of solar energy into a chemical energy ही क्या होती है photosynthesis होती है, जो हमने लोअर क्लासेस में पढ़ा। अब उसके लिए हमारे पास एक एक्सपेरिमेंट भी है, हम बता सकते हैं कि यहाँ पे जो है photosynthesis के लिए क्या है, कौन सी गैस जो है हमारी यहाँ पे नीड है। तो हम यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड की रिक्वायरमेंट मानती है तो वो कैसे प्रूव करेंगे, उसके लिए एक एक्सपेरिमेंट है, तो उसका डायग्राम आपको रिप्रेजेंट है जिसको कंसेप्ट के साथ मैं डील करा रही हूँ। देखिए ये हमारे पास दो बेल जार हैं, तो हमने क्या किया है, दो कैंडल ली है। ए बेल जार वाले में हमने क्या किया, कैंडल ए को हमने बर्न किया है, दूसरी को हमने बर्न काउंट करना है। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, दोनों कैंडल को वहाँ पे बर्न करके हमने क्या किया है, यहाँ पे माउस को क्या कर दिया है, डाल दिया। तो जैसे हम यहाँ पे जो है ये सारा एक्सप्लेनेशन जो मैं आपको समझा रही हूँ, तो यहाँ पे कह रहा है कि जब हम यहाँ पे दो कैंडल जो है बर्न करके यदि हम यहाँ पे डालते हैं तो उस केस में क्या होता है कि हमने जो है कैंडल को वहाँ पे ज्वलनशील किया था या नहीं, कहें तो हमने कैंडल ए को क्या किया था, यहाँ पे जो है चेक कर रहे हैं, बी डायग्राम उसका रिज़ल्ट काउंट कर रहा है। तो ए में हमने क्या किया कि हमने कैंडल को जला के वहाँ पे एक माउस यानी लिविंग बीइंग को वहाँ पे रिप्लेस किया है। तो जैसे ही वहाँ पे यहाँ पे एक बेल जार के साथ उसको जो है क्या कर दिया, क्लोज कर दिया, तो कुछ टाइम के बाद हम देखेंगे कि जो कैंडल जब बर्न करेगी तो वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या करेगी, बर्न, यानी ऑक्सीजन का क्या होगा यूज़, और ये लिविंग भी क्या करता है, ऑक्सीजन को यूज़ करता है। तो जब तक कैंडल जो है जलती रहेगी, जब तक बेल जार के अंदर ऑक्सीजन रहेगी, तो जब ऑक्सीजन वहाँ पे क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, तो ये जो एनिमल है वो भी लिविंग बीइंग है, वो भी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट वहाँ पे कैरी कर रहा है। तो जब कैंडल ने वहाँ पे पूरा बर्निंग पॉइंट में ऑक्सीजन को यूज़ कर लिया, तो वो यूज़ करने के बाद क्या रिपेल करेगी, CO2। तो ये केमिकल जो है यहाँ पे चेंज होगा, ऑक्सीजन का यूज़ करके CO2 repel करेगी। तो जैसे वो CO2 को रिलीज़ करेगी तो ये जो एनिमल है वो CO2 को इनहेल नहीं कर पाएगा। तो उस टाइम में उसकी जो ऑक्सीजन की जो कैरिंग कैपेसिटी वो क्या हो जाएगी, खत्म, क्योंकि बेल जार में से ऑक्सीजन क्या हो चुकी है, खत्म। तो ये लिविंग जो माउस थी वहाँ पे क्या हो जाएगी, डाई। और जो कैंडल के लिए बर्निंग जो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट थी वो क्या हो चुकी थी, लेस। तो दोनों ही केस में दोनों को क्या हो जाएगा, यहाँ पे कैंडल जो है अनबर्न हो जाएगी, बुझ जाएगी, और जो हमारी माइस थी वो भी क्या हो जाएगी, डाई। तो इसमें हम बता सकते हैं कि किसी भी लिविंग को एक्टिविटी करने के लिए किसकी नीड होती है, ऑक्सीजन की। तो इसी को रिप्लेस हम मानते हैं कि हमारे जो प्लांट होते हैं उनको ऑक्सीजन के बजाय सबसे ज्यादा नीड किसकी होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की। तो देखिए हमने ऊपर पढ़ा ये जो डायग्राम था ए बी, तो उसमें हमने क्या कहा कि ए माउस लाई थी जब तक कैंडल जल रही, बट माउस जो है बाद में क्या हो गई थी, डाई, जब वहां पे कैंडल बुझ गई। अब हम कहेंगे कि सी डायग्राम कह रहा है और डी डायग्राम भी कह रहा है, इनको डायग्राम से ही हम इस पैराग्राफ को समझेंगे। तो ये डायग्राम में क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसके थ्रू आप चेक करोगे कि ये चारों डायग्राम क्या कह रहे हैं कि पहले में हमने कैंडल को बर्न करके माइस को रखा, तो जब ये कैंडल जलती रही तब तक ऑक्सीजन थी, तब तक माइस भी यहाँ पे सर्वाइव। तो कैंडल का बुझना क्या कहता है कि ऑक्सीजन खत्म होगी, बेल जार में से माइस का रेस्पिरेशन क्या हो जाएगा, स्टॉप। तो दोनों ही क्या हो जाएँगे वहां पे रिजल्ट शो करेंगे, माइस डाई हो जाएगी, कैंडल बुझ जाएगी। थर्ड क्या कह रहा है, यदि हम उसी ए वाले में हम वहां पे प्लांट रखते जल्दी हुई कैंडल और जलता हुआ हमारा जो है लिविंग जो है एनिमल, तो उस टाइम पे क्या होगा कि कैंडल जो है ऑक्सीजन को यूज करेगी बर्निंग के लिए और वहां से क्या रिपेल करेगी, CO2। तो ये जो CO2 निकलेगी वहां पे जो है प्लांट क्या कर लेगा, उसको photosynthesis में यूज करेगा और वापस क्या रिलीज कर देगा, O2। तो ये एक हमारा जो साइकिल चलेगा कार्बन डाइऑक्साइड का और ऑक्सीजन का, जिसकी वजह से हमारी कंटिन्यू जो है O2 यहाँ पे प्रोड्यूस होती रहेगी बेल जार में, कैंडल जो है बर्न रहेगी और हमारा जो माइस था लिविंग बीइंग था वो भी क्या करेगा, सर्वाइव करेगा। तो इसमें हमने देखा कि ये जो डी डायग्राम है कंटिन्यूस हमारा क्या करता रहेगा, सर्वाइव करता रहेगा, जो हमारा क्या था इन दोनों के अपोजिट था। जब तक यहाँ पे प्लांट नहीं था, तब तक ये ऑक्सीजन को यूज़ करके दोनों को ड्रॉबैक हुआ। बट हमने जैसे ही प्लांट वहाँ पे पुटेड किया है तो वहाँ प्लांट ने क्या किया CO2 को यूज़ करके photosynthesis प्रोसेस से O2 को रिलीज़ कर दिया, जिससे दोनों ही यहाँ पे क्या रहे पॉजिटिव रिज़ल्ट शो करते हैं। तो इसमें हमने क्या इमेजिन किया कि एक फर्दर जो साइंटिस्ट का भी नाम लेंगे, यहाँ पे साइंटिस्ट थे हमारे फ़ेमस साइंटिस्ट थे, जिनका नाम था यहाँ पे प्रिस्टले। तो प्रिस्टले जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या कहा था कि जो एक कैंडल है और जो एक प्लांट है, वो कैसे वहाँ पे जो है एक साथ वहाँ पे चेक कर रहे हैं। तो उन्होंने बहुत सारे डिफरेंस देखे तो इस सेटअप से प्रिस्टले को क्या मिला कि जैसे ही ये डार्क कंडीशन आई तो जैसे ही सनलाइट आई तो photosynthesis जो प्लांट कर रहा है, उसकी वो photosynthesis स्टॉप हो जाती है तो वो O2 को रिलीज़ करना बंद कर देता है। तो जैसे ही वो O2 को रिलीज़ करना बंद करेगा तो कैंडल जो बर्न थी, वो अपने आप क्या हो जाएगी यहाँ पे अनबर्न हो जाएगी। क्यों? क्योंकि माउस जो है कंटिन्यूस रिस्पायर करता रहेगा और जैसे ही ये रिस्पायर करेगा तो CO2 release करके जो है कैंडल क्या हो जाएगी? अनबर्न यानी दोबारा से क्या हो जाएगी? बुझनी स्टार्ट हो जाएगी। तो यदि डे टाइम है तो डे टाइम पे कंटिन्यूस photosynthesis रहेगी और नाइट टाइम पे भी प्रिस्टले ने ऑब्ज़र्व किया कि सनलाइट तो चली गई है बट अभी भी ये सेम प्रोसीजर जो सेटअप है सेम है। तो वहाँ पे हमारे यहाँ पे रिज़ल्ट निकाला प्रिस्टले ने कि photosynthesis डे में भी होती है और नाइट में भी। यानी प्लांट का जो ग्रीन पार्ट है वो डे में एक्टिव होता है तो अदर जो पार्ट है वो प्लांट के नाइट में भी एक्टिव होते हैं। तो उसी में यहाँ पे हमारा जो हाइपोथेसिस निकल के आता है कि प्लांट जो है डे एंड नाइट दोनों ही टाइम पे क्या करते हैं photosynthesis शो करते हैं। तो मिडल नाइनटीन सेंचुरी में यानी 900 सेंचुरी के अंदर ये ऑब्ज़र्व किया गया कि प्लांट जो है photosynthesis में कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर को इन प्रेजेंस ऑफ़ सनलाइट जो है ऑर्गेनिक फ़ूड ग्लूकोज बना लेते हैं, जो सिक्स कार्बन जो है स्ट्रक्चर रखता है। तो उसमें हमने ऑब्ज़र्व किया कि ये जो टू एच टू है नेक्स्ट रिएक्शन भी आपको दिख रही है तो टू एच टू ए जो लिखा हुआ है, यानी ए जो है हमारा क्या है, यहाँ पे ऑक्सीजन का पॉइंट लेके चलेंगे। तो टू एच टू यानी ए जो है हमारा यहाँ पे एटम रहेगा ऑक्सीजन का। तो यहाँ पे हमने देखा कि ग्रीन प्लांट जो है वाटर को ही यूज़ करके हाइड्रोजन को डोनर मान के ऑक्सीडाइज करके ही ऑक्सीजन को क्या करता है, रिमूव करता है, यानी यहाँ पे रिड्यूस हो जाता है और उसकी वजह से जो हमें ऑक्सीजन का जो है अमाउंट यहाँ पे मिलता रहता है। यानी कहें तो क्वेश्चन बन गया यहाँ पे कि प्लांट के अंदर जो O2 है वो कहाँ से रिलीज़ होके आती है? तो H2 यानी वाटर का जो डबल एटम ऑक्सीजन है वहीं से क्या बनती है हमारी ऑक्सीजन। तो हम मानते हैं कि जो प्लांट होते हैं या कुछ ऐसे बैक्टीरिया भी हैं जो हमारे यहाँ पे किसी भी केमिकल प्रोडक्ट को रिड्यूस करके उसको जो है ऑक्सीडेशन प्रोसेस के थ्रू जो है वहाँ पे ऑक्सीजन को रिवॉल्व करते हैं ग्रीन प्लांट, तो वो वाटर से ही मिलता है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड। तो तो क्वेश्चन सोल है। तो ऑक्सीजन जो photosynthesis का जो रिज़ल्ट होता है वो कहाँ से मिलता है हमें? वाटर से, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड से। उसके बाद हम बात करें कि, कि जो photosynthesis प्रोसेस है ये प्लांट में होती कहाँ है।
तो लोअर क्लासेस में आपने ये डायग्राम अच्छी तरह से किया है। तो ये हमारा डायग्राम है क्लोरोप्लास्ट का, जिसमें आपको ये स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है। ये हमारा क्लोरोप्लास्ट का जो पार्ट है, जिसको हम यहाँ पे बोलेंगे लैमिला, और ये हमारा लैमिला रहेगा स्ट्रोमा का। और बाकी जो है, ये हमारा क्लोरोप्लास्ट टू मेम्ब्रेन जो स्ट्रक्चर रखता है, आउटर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन है, तो दोनों ये मेम्ब्रेन क्लोरोप्लास्ट की है जो एक्सप्लेन करें यहाँ पे। तो ये डायग्राम आपने टेंथ क्लास में अच्छी तरह से किया है कि जो photosynthesis प्रोसेस है ग्रीन प्लांट के ग्रीन पार्ट में जहाँ पे क्लोरोप्लास्ट होता है मेसोफिल सेल के अंदर, तो वहाँ पे ये जो क्लोरोप्लास्ट मिलता है ये एक ऑर्गेनेली है जो प्लांट की photosynthesis में हेल्प करती है। तो ये डबल मेम्बर्ड जो है हमारी ऑर्गेनेली है, एक आउटर मेम्ब्रेन इनर मेम्ब्रेन के साथ। इसके अंदर दो स्ट्रक्चर है जिसको हम नाम देंगे ग्रेना और स्ट्रोमा, ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी। और यहाँ पे जो स्ट्रोमा और ग्रेना है दोनों ही photosynthesis में डे एंड नाइट का क्या करती है, रोल करती है। तो इसमें हम देखेंगे कि जो हमारा जो लाइट रिएक्शन होता है वो जब भी प्लांट डे टाइम पे सनलाइट को यूज करके जब photosynthesis करता है तो वो कहाँ करेगा, स्ट्रोमा के अंदर। यानी प्लांट का जो डे टाइम में photosynthesis होगा वो स्ट्रोमा के अंदर होगा क्लोरोप्लास्ट का। बट जैसे ही सनलाइट चली जाएगी तो उस टाइम पे क्लोरोप्लास्ट का ग्रेना एक्टिवेट होगा और ग्रेना के अकॉर्डिंग जो स्ट्रोमा से बना हुआ जो हमारा पर्टिकुलर सारा का सारा जो हमारा प्रोसेस रहेगा वो सारा क्या हो जाएगा, हमारा यूज हो जाएगा। तो ये डे एंड नाइट की बात हो रही है। तो डे और नाइट में हमारे कौन कौन से जो पार्ट होते हैं कैसे रोल प्ले करेंगे तो आपने देखना है। तो ये जो स्ट्रोमा है हमारा फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर वो स्ट्रोमा को रिप्रेजेंट करेगा जो नाइट के अकॉर्डिंग काम करेगा, और ग्रेना जो है हमारा डे के अकॉर्डिंग काम करेगा। तो ये आपने दोनों चेक करना है, ये डे में रहेगा और ये नाइट में। तो स्ट्रोमा को हम नाइट से रिप्रेजेंट करेंगे और ग्रेना को हम डे से, और दोनों डे और नाइट के ये दोनों ही क्लोरोप्लास्ट के क्या है पार्ट है जो photosynthesis प्रोसेस को क्या करते हैं कंटिन्यूस चला के चलते हैं। डे टाइम में स्ट्रोमा है जो है यहाँ पे एक्टिवेट नहीं होगा, रात को जो है हमारा ग्रेना एक्टिवेट नहीं होगा। कुल मिला के कहें तो डे टाइम पे जब सनलाइट आएगी तो ग्रेना एक्टिवेट रहेगा, स्टार्च बनाता रहेगा, और जैसे ही नाइट आएगी तो हमारे जो ग्रेना स्टॉप हो जाएंगे वर्किंग करना और स्ट्रोमा क्या हो जाएगा एक्टिवेट। तो ऐसे ही कंटिन्यूस photosynthesis चलते रहेगी, ग्लूकोज बन बन के रिजर्व फूड जो है स्टार्च की फॉर्म में बनता रहेगा। और ये जो प्रोसेस थी वो मेलविन केल्विन नाम के साइंटिस्ट ने प्रूव की थी प्लांट में, जिसने बोला था कि पहला जो प्रोडक्ट बनेगा वो हमारा सी थ्री जो है प्रोडक्ट बनेगा, कार्बन थ्री वाला प्रोडक्ट बनेगा, जिससे हमारा साइकिल स्टार्ट होगा सी थ्री साइकिल। ये हमारे पास एक डायग्राम है जिसमें हम photosynthesis की जो पिगमेंट है क्लोरोफिल उनका जो है रोल प्ले कर रहे हैं। तो वैसे देखा जाए जनरली तो प्लांट के पास जो फोटोसिंथेटिक जो पिगमेंट होती है क्लोरोफिल वो डिफरेंट टाइप की होती है, यानी पांच टाइप की क्लोरोफिल होती है, जिसमें से क्लोरोफिल ए बी जो है इंपॉर्टेंट है, बाकी सी डी एंड ई हमारा कोई रोल प्ले नहीं कर रही, तो उनमें से क्लोरोफिल ए एंड बी को हम मानते हैं, जिसमें क्लोरोफिल ए हमारा ब्राइट ब्लू कलर का रहेगा, और क्लोरोफिल बी जो है हमारा येलो ग्रीन कलर का रहेगा। तो इसमें हम इन दोनों में ही हम चेक कर सकते हैं। इसके अलावा जो अदर जो पिगमेंट है, जैसे जेंथोफिल है येलो कलर का, कैरोटिनोइड है रेड कह सकते हैं या येलो ऑरेंज कह सकते हैं। तो ये चार जो पिगमेंट हमारे photosynthesis की जो है मेन पिगमेंट काउंट होती है, ये हमारे एक्सपेरिमेंट में काउंट होता है पेपर क्रोमेटोग्राफी। तो हम क्या करते हैं, किसी भी ग्रीन पार्ट का जो है प्लांट का लीफ को लेके उसको जो है पेस्ट बना के एसीटोन के अंदर जो है एक पेपर स्ट्रिप के ऊपर लगाते हैं। उसके बाद उसको एक जो सिलेंडर के अंदर रख के ईथर डाल के उसका जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी चेक करते हैं। तो ये हमारे पास एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा जो आप एक्सपेरिमेंट में भी चेक करोगे। तो इसमें क्या होगा कि जैसे ही हम पेपर का स्पोर्ट वाला जो है पार्ट डिप करेंगे ईथर के अंदर, ड्राई ईथर होगा वहाँ पे, तो वो जैसे ही हमने डिप किया है तो वहाँ पे जो हमारी प्लांट की जो पिगमेंट थी वो क्या हो जाएँगे, सेपरेट होना स्टार्ट हो जाएँगी। तो जैसे जैसे ईथर की जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी रहेगी डिफरेंट पिगमेंट के अकॉर्डिंग, वो अपनी वहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे उस पेपर की स्ट्रिप के ऊपर। तो वहाँ पे हम देखेंगे जो क्लोरोफिल ए है वो कम एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी रखेगा, कैरोटिनॉइड जो है वो ज्यादा रखेगा, क्लोरोफिल बी ज्यादा रखेगा और उसके बाद जेंथोफिल की ज्यादा होगी। यानी मैक्सिमम जो पीक रहेगी वो जेंथोफिल की रहेगी, उसके कम जो रहेगी हमारे यहाँ पे क्लोरोफिल बी की रहेगी, उससे कम कैरोटिनॉइड की, उससे कम क्लोरोफिल ए की। बट हम मानते हैं कि क्लोरोफिल ए की पीक कम रहेगी, बट ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सभी प्लांट में जो है क्लोरोफिल ए क्या होता है, प्रेजेंट होता है। बाकी डिफरेंट टाइप की वेराइटी ऑफ प्लांट में हमारी जो क्लोरोफिल बी, जेंथोफिल या कैरोटिनॉइड मिलती है। तो ये सारे पिगमेंट थी जो हमारी प्लांट्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे कैरी हो रही कि कैसे ये प्लांट की photosynthesis करेंगी। तो ये रेट ऑफ photosynthesis है, एब्जॉर्प्शन है जो हम यहाँ पे एक स्पेक्ट्रा के अकॉर्डिंग देख रहे हैं। तो इसमें हमें ये दो कर्व दिखाई दे रहे हैं जिसमें हम ये जो कर्व है इसको मान के चल रहे हैं कि पहला जो वेवलेंथ है वो किसका ज्यादा जा रहा है। तो ये क्लोरोफिल ए के लिए रिप्रेजेंट है और ये क्लोरोफिल बी के लिए। अभी भी हमने ऊपर बोला ही था कि जो रेट ऑफ photosynthesis वो क्लोरोफिल ए का क्या रहेगा, पीक कम पकड़ेगा बट मैक्सिमम रहेगा, और क्लोरोफिल बी का ज्यादा रहेगा। तो ये ग्राफ रिप्रेजेंट है हमारा chlorophyll A, B and carotenoid के लिए पहला, जिसमें हमने एब्जॉर्प्शन पढ़ा। ये हमारा सी डायग्राम था जिसमें ग्राफ रिप्रेजेंट कर रहा है, तो वो photosynthesis में एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी बता रहा है ए की कंपैरिजन टू बी। तो हम यहाँ पे मानते हैं कि जो रेट ऑफ photosynthesis जैसे ही ऑक्सीजन आती है तो हमारा क्लोरोफिल ए है वो कैसे रिप्रेजेंट करना स्टार्ट करता है। तो ये वेवलेंथ है, तो जैसे जैसे हमारा जो है लाइट आएगी वैसे वैसे हमारी वेवलेंथ जो है इंक्रीज होती रहेगी और उसके अकॉर्डिंग हमारी लाइट एब्जॉर्ब होती रहेगी। तो ये हमारी दो वेवलेंथ थी जिसमें हमने चेक किया, ये क्लोरोफिल ए की है और इसके रिस्पॉन्ड हम चेक करें तो क्लोरोफिल बी की हमारी ऐसी बनेगी। तो ये दोनों का हमारा ग्राफ है जिसमें हमने चेक किया कि दोनों पिगमेंट कैसे रोल प्ले करेंगी। तो हमने चेक किया कि हमारी कौन कौन सी पिगमेंट होती है और किसका स्पेक्ट्रम कैसा आता है, कौन सी किस टाइप की लाइट को एब्जॉर्ब करती है। तो इस डायग्राम में आपने देखा कि क्लोरोफिल ए है तो किस टाइप की लाइट को एब्जॉर्ब कर रही है, सेवन हंड्रेड नैनोमीटर। जबकि हमारी जो क्लोरोफिल बी होती है वो इतना पीक नहीं पकड़ती, वो कहाँ तक पकड़ती है, केवल फोर हंड्रेड टू यहाँ पे हम बोलेंगे 300 टू 400 के बीच का ही लेगी। तो मैक्सिमम जो वेवलेंथ है वो किसकी रहेगी? क्लोरोफिल ए की। तो ये जो हमारे बेसिक पॉइंट थे जिसमें हमने बात की कि photosynthesis जो है क्या होती है, कैसे स्टार्ट होती है, किसने इसको ऑब्जर्व किया था, एक्सपेरिमेंटल प्रूफ क्या थे और कैसे हमारे डिफरेंट टाइप के पिगमेंट यहाँ पे रोल प्ले करेंगे जिसकी वजह से एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा बनेगा। तो ये था हमारा basic of photosynthesis process. Further जो हमारी जो रिएक्शन रहेंगी, जो हमारी ग्रैना और स्ट्रोमा के अकॉर्डिंग चलेगी, लाइट एंड डार्क, उसको हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डील करेंगे।